गुड मॉर्निंग students आज हम करेंगे वसंत भाग एक का पाठ 13 मैं सबसे छोटी हूँ। यह एक कविता है। इसके रचयिता हैं सुमित्रा नंदन पंत जी। तो आज हम करेंगे इस कविता की सप्रसंग व्याख्या। तो स्टार्ट करते हैं। मैं सबसे छोटी हूँ, तेरी गोदी में सोऊं, तेरा अंचल पकड़ पकड़ कर फिरूं सदा माँ तेरे साथ, कभी न छोड़ूं तेरा हाथ, बड़ा बनाकर पहले हमको तू पीछे चलती है माँ। इसका प्रसंग करेंगे पहले हम। प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारी hindi की पाठ्य पुस्तक वसंत भाग 1 में से मैं सबसे छोटी हूँ नामक कविता से ली गई हैं। इसके कवि श्री सुमित्रानंदन पंत जी हैं। कवि ने इन पंक्तियों में एक छोटी सी बच्ची के माध्यम से काल्पनिक रूप में बताया है कि बच्ची छोटी रहकर हमेशा माँ का साथ चाहती है। तो अब हम करते हैं इसका सरलार्थ। कवि कहते हैं, बच्ची चाहती है कि मैं हमेशा छोटी ही रहूं, माँ की गोद में ही सोऊं, माँ का पल्लू पकड़ पकड़ कर हमेशा माँ के साथ ही घूमूं, कभी भी माँ का साथ न छूटे। हमें बड़ा कहकर हे माता आप हमें धोखा देती हो। यस, नेक्स्ट है, हाथ पकड़ फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात, अपने कर से खिला धुला मुख धूल पोंछ सज्जित कर गात, थमा खिलौने नहीं सुनाती हमें सुखद परियों की बात। यस, इसका सरलार्थ करते हैं हम। हाथ पकड़ फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात, आप हमें बड़ा कह कहकर फिर हमारे साथ दिन रात नहीं घूमती।
बड़ा होने पर तो दिन रात हमारे साथ नहीं रहती। अपने कर से खिला धुला मुख, धूल पोंछ सज्जित कर गात। माँ, तुम अपने हाथ से खिला पिलाकर, मुंह धुलाकर, झाड़ पोंछ कर, हमारे शरीर को सुंदर बनाकर थमा खिलौने नहीं सुनाती हमें सुखद परियों की बात। हमारे हाथ में खिलौने थमा देती हो, तुम हमें खिलौने से बहलाकर परियों वाली कहानी नहीं सुनाती हो। बच्ची क्या कहती है कि के, तुम कहती हो कि बड़े हो गए हो और हमारे हाथ में खिलौने दे देती हो, अपने आप खेलने के लिए बिठा देती हो, अब आप हमें परियों वाली कहानी भी नहीं सुनाती हो। नेक्स्ट, ऐसी बड़ी न होऊं मैं, तेरा स्नेह न खोऊं मैं, तेरे अंचल की छाया में छिपी रहूं निस्पृह निर्भय, कहूं दिखा दे चंद्रोदय। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं, ऐसी बड़ी न होऊं मैं। छोटी बच्ची अपनी माँ से कहती है कि मैं ऐसी बड़ी नहीं होना चाहती हूँ, तेरा स्नेह न खोऊं मैं, कि जिससे आपके प्यार से वंचित रह जाऊं। मुझे आपका प्यार हमेशा ही चाहिए। तेरे अंचल की छाया में छिपी रहूं निस्पृह निर्भय। हे माँ, मैं छोटी रहकर तुम्हारे आंचल में बिना किसी इच्छा के छिपी रहना चाहती हूँ और बिना डरे तुमसे यह कह सकूं, दिखा दे चंद्रोदय, कि मुझे निकलता हुए निकलता हुआ चांद दिखा दो। ये students, तो ये थे हमारे पाठ 13 मैं सबसे छोटी हूँ कविता की सप्रसंग व्याख्या। आप इसे एक बार फिर से रिवाइज कीजिएगा। Thank you.